नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप news four nation देख रहे हैं। आरजेडी की नेत्री मधु मंजरी के पति का निधन हो गया है। मधु मंजरी ने वीडियो शेयर करके कहा है कि उसके पति की मौत के पीछे पूरा सिस्टम जिम्मेवार है। ये कहा कि उनके पति का इलाज कोरोना के नाम पर चलता रहा, लेकिन उनको कोरोना था ही नहीं और ये रिपोर्ट में साफ हो चुका है। उनको हार्ट अटैक आया, लेकिन हार्ट अटैक के मरीजों को तो कोई देखने वाला ही नहीं है। उन्होंने आरोप ये भी लगाए हैं कि बस आजकल जो कोई भी बीमार हो रहा है उसको सिर्फ ये माना जा रहा है कि उस व्यक्ति को जो है वो कोरोना हो गया है, लेकिन कोरोना के अलावा दूसरी जो है गंभीर बीमारियां हैं जिसका इलाज नहीं होने की वजह से लोग लगातार मर रहे हैं। उन्होंने अपने बारे में भी संदेश में कहा है कि वो और उनका पूरा परिवार स्वस्थ है।
उनको कोरोना नहीं था।
उन्होंने लोगों से अपील भी की है। क्या कुछ कहा है मधु मंजरी ने, छोड़ जाते हैं आपको उनके बयान के साथ।
नमस्कार दोस्तों, मैं मधु मंजरी। जैसा कि आप सबों को पता है कि मेरे जो हस्बैंड अब नहीं रहे इस दुनिया में, उनको कोरोना नहीं था। जब रिपोर्ट आया सब लोग को लग रहा था कि वही, लेकिन जब रिपोर्ट आया तो ऐसा कुछ नहीं था, उनको हार्ट अटैक आया था। लेकिन सबसे बड़ा दुर्भाग्य है, अस्पताल में जो भी व्यवस्था है, ऑक्सीजन नहीं है। व्यवस्था अगर सही होता तो शायद आज मेरे हस्बैंड मेरे साथ होते। सबके दिमाग में सिर्फ एक ही, कोई भी आदमी इंसान बीमार हुआ कोरोना हो गया है। अरे और भी कुछ हो सकता है लोगों को, और भी बीमारियां हो सकती हैं, हार्ट अटैक भी हो सकता है, बी पी हाई हो सकता है। मैं सभी आप सभी से आग्रह करती हूँ, सबसे नम्र निवेदन करती हूँ मैं, डरिए नहीं। और हॉस्पिटल का जो व्यवस्था है, जो स्थिति है, वो तो ऊपर वाला ही मालिक है। अब शायद ऊपर वाला भी मालिक नहीं है, अगर ऊपर वाला भी मालिक होता तो मेरे हस्बैंड अभी मेरे साथ रहते। और दोस्तों, मुझे कोरोना नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इस दुख की घड़ी में आप सब मेरे साथ हैं, इसके लिए आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरा पूरा परिवार सही है, सब चीज़ बिल्कुल सही है। और आप सबों से आग्रह है, सुरक्षित रहिए और डरिए नहीं। डरने से ही सबसे ज़्यादा जो लोग जो आज अपने हमारे बीच में नहीं है, वो सबसे बड़ा कारण है, वो डर गए हैं, वो दहशत में चले गए हैं। इसी के साथ साथ बहुत बहुत धन्यवाद। मालिक अब शायद ऊपर वाला भी मालिक नहीं है, अगर ऊपर वाला भी मालिक होता तो मेरे हस्बैंड अभी मेरे साथ रहते। और दोस्तों, मुझे कोरोना नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इस दुख की घड़ी में आप सब मेरे साथ हैं, इसके लिए आप सबों को बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरा पूरा परिवार सही है, सब चीज़ बिल्कुल सही है। और आप सबों से आग्रह है, सुरक्षित रहिए और डरिए नहीं। डरने से ही सबसे ज़्यादा जो लोग जो आज अपने हमारे बीच में नहीं है, वो सबसे बड़ा कारण है, वो डर गए हैं, वो दहशत में चले गए हैं। इसी के साथ साथ बहुत बहुत धन्यवाद।